नमस्कार दोस्तों मैं विपिन देव विभाग करड़ा के अंतर राष्टे योग जीवस के उपलक्ष में हमें कौन से वयाम प्रणायाम गया आसन सीखने हैं करने हैं उसके उपलक्ष में मैं आज आपको अपनी वीडियो प्रस्तुत करने जा रहा हूँ चलने के लिए आपको ध्यान देना होगा कि अपने पंजों को चलना हैं आपकी इडियो टी अपने हालों को इस तर्रीडियों को अपने चलते जाएंगे जैसे आप देख रहे हैं किस तरीके से पैर आप पीछे आगे पीछे चलेंगे उसके बाद आपको अपने पैरों को बगल में खुलना है इस तरीके से कुछ तरीके से आपको खोलना है उसके बाद आपको इस तरीके से अपने पैरों को एक्स की फॉर्म में पना करके चलना है यह इस तरीके से जब आप इसको इस तरीके से कर लेंगे तो अपने पैरों को सब्सक्राइब को पूरा करना है जब आप इसके बाद को क्या करना है कि अएक रचल पूमीट आपने जगा हता अपना इस तरीके से उसके लिए अपना पैर आपना बाया से तो पीज़ा इसे यह सब्सक्राइब करने यह था आप दायन जोग जिछा सब्सक्राइब है चार-चार की गैप पर इसको करना है, एक, दो, तीन, चार, जगा पर मिशलना है, पर इसको करना है, एक, दो, तीन, चार, ये आपका सतत्योग है, चारंको तक आपको जंप लेनी, फिर चारंको तक आपको एक हाथ, फिर चारंको से दूसरा हाथ, फिर चारंको से तीस ही, दो पंची योग करेंगे पंची योग के लिए आपको पैर को खोलना है पैर खोलेंगे अपने हाथ सीधा रखेंगे अपने दाहिने हाथ से अपने बाहे पैर के अंगूठों को छूना बाहे हाथ से आपको दाहिने पैर के अंगूठों को छूना हाथ सीधे कुछ इस तरीके से देखने के लिए आपको ठीक अपने हाथ के ऊपर इस उंगली के इस परवत वाले आसद को देखें मद्य में का उंगली के एक दो तीर चाफ पाथ छे साथ आप नौ तर्स यह मैं शिखाने के परपस से आपको बताने के परपस से बता रहा हूं इसको आपको अधिक साधिक अंकों में करना है पूरी 45-30 मिने तक की वीडियो में आपको यह जो बताया जा रहा है इसे आपको अपने घर पे अपने विवासिस्थान पर अपने आसपास पर जो छोटे बार्ग हैं वहाँ पर आपको करना है तो जैसे कि आपने इसको देखा Pansyo की तरीके से हम कर सकते उसके वाद हमें क्या करना है फ्लिए इसे दिखना डंड पोजिचन में आने के लिए आपको क्या करना अपने हाथों को जमीन पर इस तरीके से रहा है तो पैर पीछ जाएगा और यह आसा पर ज्जाए चर्भ ऐसे आपको सब्स़ों में तरीके से तेक दीजिए और अपनी थुट्डी को जमीन पर लगाना है इस पोजिशन में अगर आप से इजिप से या जंग नहीं हो पा रहा है तो आपको इस तरीके से करना है एक दो अपने पैरों को अपने दोनों हाथों के बीच में लेकर के आना भुजन्रासन की तरह उसा ही कोशिश करें एक दो तीज चार पाँच छे साथ आज नो दास तो अभी आपने देखा कि हम किस तरीके से इसको करें ठीक इसी का विप्रीद है अपने पैर को अपने हाथों के लेकर के आना किस तरह के साइगा देखेंगे यह इस पोजिशन में आएगा हाथ अपने हाथों के ठीक पैदल में लेकर के आना पैरों को एक दो तिन चान पांच छे साथ आठ नव दास वापस इसको दोस्तों जैसा कि अभी आपने देखा यह सारे उस्तु वयां की पोजिश सब्षार कर सकते हैं कि हमाने जगां पर सीधे खड़े होंगे हाथ को राकना कि इस तरीके से और फिर इसको हमें ऊपर कियो लेना नीचे सूद्ष देमेदक हुशallas कि जो दाए यहां से इसको उठाना उपर लेकर जाना स्वॉस भरना और नीचे छोड़ना ही इसको कौशूर सा ओरध्यान देंगे आपको अगले एकले हमें क्या करने वाले आपने पैरों कर लिया ठीक है उसके पीशूना ऑपने आपने आथ इस तरीके से हम इसको कर सकते हैं तो जैसा कि आपने देखा कि ये किस तरीके से हम इसको कर सकते हैं ये सभी आपके जो वयाम है वयाम की पोजिशन में आ जाता है अब आप इसको सीख चुके हैं हम इसे कैसे कर सकते हैं दूसरा मैं आपको बताने जा रहा हूं पेट की चरवी की लिए छोटे से जो वया में छोटे छोटे से देखिए अपने हाथ को सीधे रखना क्रॉस करके घूमना इस तरीके से एक बाद देख लेंगे यह पॉजिशन तो यह पोजिशन में आपको इसको करना है यह आपने देखा कि हम इसको किस तरीके से सीख सकते हैं किस तरीके से इसके आपको मैं धीरे बता दू इस तरीके से इस तरीके से तो यह आपने दिखा अब हम सीखने जा रहा है आपको सबसे पहले अपने इस्थान पर सीदे खड़ा होना है मैंने आपको बताया था आप तया का यूज कर सकते हैं अगर आप हरी घास में बैटे हुए तो मिस्की क्रूप से आप भास पर या जमीन पर बैठने का प्रयाज किये अब सीदे आपको लेतना स्राश छोड़ने की प्रकिरिया करें शुग मत्यमें किसी भी प्रकार का कोई भी तणाव आसन करते रहता अब हम सबसे पहले इस ताड असन कर लिए सबसे पहले हमें क्या करना होता है हिए अपने हाथों को धीरे धीरे खोल आतर में के समानंतर इसको लेकर कर यह अपर दो में आपको अपनी हठीयों का परिवर्तन करते वे दीरे इसको घुमाना है क्यामांक दो है क्रमांक तीन में आपको इसको दीरे दीरे ऊपर लेकर जाएंगे आप सीधे ऊपर कियो, कि चाओं में सरी इस तरीके से आपको इसे खीच के रखना है यह आप इस तरीके से कर सकते हैं बहुत सारे दोग पीछे अंगूटों का ऐसे ब्लॉक लगाते हैं जो आपको नहीं लगाना है चार, चार में बहुत सी प्रक्रिया हैं मैं आपको बता देता हूँ आप इसको इस तरीके से उपर भी खीच सकते हैं चार, अल्यथा आप इसको इस तरीके से भी उपर की ओर खीच सकते हैं चार, पीचियों के बाद पांच में आपको धीला छोड़ना सावीर को 6. घीरे धीरे जो हाथ उपर की तरफ जैसे गया था वैसे ही धीरे धीरे आपको वापस लेकर के आना है 7. साथ में आपका जो हतेली परिवर्तन होगा जो दोकी इक्रमान्त में हुआ था 8. धीरे धीरे अपने हाथ को नीचे लेकर के आएंगे ये था ताड़ासन इस आशन से आपकी हाईट में इंक्रिजिन होती है बढ़ती है आपके पेटकीवी समस्याओं के बहुत ही लाबदायक है सरी तनापुन इस्तिती में मजबूत होता है अब इसको एक बार पुना देखेंगे ताड़ासन कर्ष तरीके से करना है एक स्वास भरते वे हाथ को उपर खाना दो हथेली परिवर्तन करना स्वास शोड़ते वे स्वास भरते वे हाथ को उपर लेके जाना तीर चार स्वास खीच के रखना उपर की और शरील को खिचा हुआ महसुश करना पांच शरी बीला छोड़ेंगे स्वास छोड़ देंगे छे हाथ को जीर जीर लेकर के आना तो जैसा कि आपने देखा यह ताड़ आसन है ताड़ आसन के लाव मैंने आपको निश्चित्रूप से बता दिये हैं इसको आपको अपने घर पर करना है अभी ठीक इसके वित्रित आशन में हम देखेंगे उत्कट आसन उत्कट आसन के लिए सबसे पहले आपको अपने हाथों को जमीर से जीर दीर उठाएंगे इस तरीके से जीर जीर उठाना और पीधे अपने हाथों को जमीर के समानंतर लेकर के आना दू धीर धीर आपको अपने हैं पढ़ियर परिवर्तन करना है अपने हाथ को आदो ऊपर शीकर चार अपने घुट्मनों को आगे की और जुख करने बैठना जिस तरीके से आप Moore करने की कोशिस करने सब्यक्राइब आपके कान आपके हाथ से चिपके सामने 5 अपराइंगे 6 अपने हाथ को खोले तक्धी समाएं द लाएंगे इसेदेश्ब पॐट थीलि परिवर्व करें जमीन की वी और आपकी अपर consent कि ऐसा उत्रार में दाओ आए योगिए होत्काट आसन इतकट आसन के लाब आपको बता दिये हैं, ये गुत्नों के लिए, पेत के लिए, रीड की हड़ी के लिए बहुत ही लाब दायक है, इन सब आसनों को आप धीर धीरे देखिए, समझे और करने का प्रयास कीजिए, जो आप आसन समझ में नहीं आता है, आप मुझे कमेंट करक पूछ सकते हैं, एक बर्पुनय उतकट आसन देखेंगे, धीर धीरे अपने हथेली को जमीन के समयमतार लेकर के आना, में हाथों को धीरे धीरे अपने हथेली परिवर्पन करेंगे, दो, तील में स्वास भरते वे हाथ उपर जाएगा, और स्वास छोड़ते वे हाथ को न पीचे लेकर के आना, इस पोईशन देखेंगे, धीर धीरे अपने हो उपर के ओध उठना, धीर धीरे हाथ खोलते हुए, दिने हुआ समानंका राना, धीरे धीरे हाथ को नीचे लेकर के आएगे, तो, यह था उतकट आसन, अब हम सीखने जा रहे हैं, व्रिक्षासन, व्रिक्षासन के लिए सबसे पहले हमिक्या करना, अपनी जगा पर सीधे खड़े होंगे, अपने पैर को अपने जंगाओं पर इस तरीके से लगाना, इस तरीके से लगाना, यहाँ गैप कम दिखे, शरील चीच सगा हुआ दिखे, यह ते, दो, यह देरे अपने हातों को गळल में लेके आदा हुआ देर, अपनी हथेली परिवर्तन इस तरीके से हम करेंगे, खीचते वे सरीर को औपर की ओल लेकर जाए गे. लिखना और फिर चार गीर ये हाथों को वापस लेकर के आना और फिर पांच हथेली परिवर्तन छे में धी दिरी नीचे आना अपने दूसरे पैर से भी इसी पकीरीया को आफो करना अपने ही आप पेस्तरीके से इसको लगाना यहार होड करना दी दिले अपने पेहाथों को जमीन के समानां तर उखेंगे कि अपने हाथों के अतेलियों को पूंते वें रखना तु मिना थीर के ओ और लेकर पैसको जाना सरयर कुरा थिचा हुआ से चुख अना आंग कुल दीर practice को नीचे लेकर करके आना यह है आपका ब्रिक्षासन, अब हमने देखा कि व्रिक्षासन किस तरीके से करते हैं, अभी मैं आपको आगे आउर आशन बता रहा हूँ, उन आशनों पे आपको फोकस करना है, देखिए, सबसे पहले अपने जगापे सीधे खड़े होंगे, अपने हाथ को खुलना, इस तरीके से पेर खूलेंगे पेले इसके बार हात खूलेंगे इस तरीके से और आपको त्रिखोण आसन के लिए आपको क्या कहाला अपने हाथ को अपने बाय पेर की तरफ ले करके जाना और पीछे की तरफ इसको रखेंगे दिखिए कुछ तो इस तरीके से ये पोजिशन में और ये हाथ यहां से यहां और फिर अगले कमांद को इस तरीके से उपर उठाना विष्टी सामने इस तरीके से देखिए इसमें आपको होल्ड करना है जब आप इस आसन को होल्ड करेंगे तो धीरे धीरे आपके सरीर के अं के वापस आया है ह कि हाथ को वापस लेखरएगा ठीक इसके विप्रित धूसरे पैरस ही अिस आसों को करेंगे देखिए किस तरह के त्रीकू खुलना हाथ पीध। menu लेकर कि आना अपने बाए हाथ तो अपने दाहिने हाथ की दाहिने पैर की तरफ लेकर के जाएंगे तोड़ा किस करना पूमाया और यह आपका हाथ आपका जो है इसके इस तरफ में करके फोगा अपने हाथ को सीदा उठाना उपर की ओर देखेंगे इस पोजिश्य के आप इसको पर रखेंगे आपर इसको रिखेंगे इसके इसमें आपर करेंगे तो पैसक आपने देखा हम इसको किस तरिके से आपर कर सकते अब तक आपने खड़े हो करके आसन चार आसन में को खड़े आपको बैठ के करने वाले बताने जा रहा हूं जो आपको देख रहा है इस तरीके से मिनासनों को कर सकते हैं अपनी जगहापर हमें सबसे पहले बैटने, उसके बाद आपको इस पोजिशन में बैठने की कोशिस करिंए, इसके बाद आपको अपने हाथों को जलीर पर रखने, रखने के बाद, आपकि कोहनी का यह हिस्सा होता एकम हो घुछनों को इसे उपन लेकरक्हानी इस्तरिके से करने निया थ Dil penguin अम 550 .» गुटनों को यहां लगाना और पीछे इतने पैरों को मिला सकते हैं इसका नाम है वकास है यह यादास के लिए भूलने की समस्या जो हो जाती है उसके लिए उसके लिए सरी के अंचे पारत नहीं ब्लड सर्कुलेशन को तेज करने के लिए बहुती लाबदायक आसन है मैं एक आपको एक चीज का और ध्यान देना है जब यह आसन आप करे तो आपके सर के पास को अच्छे को को नरम प्री होने से यह थास के लिए या को यॉझा को बैक आफ कर सकते हैं जिसलिए ना हो आगर आपसे यह आसन नहीं हो रहा है तो आप अपने जगा पे इस तरीके से भी धीरे धीरे कर सकते हैं धीरे धीरे अब ध्यास के लिए तो यह आपने देखा किस तरीके से कर सकते हैं ठीक इसके विप्रिष है आपको अपने जगा पे इस तरीके से बैठना अब इसको आज आपको अपने हाथों को घुमाते वे पुष्ट्रासन करने जा रहे हैं हाथों को आगे से गहमाते वी अपने धाइने हाथ को पीछी लेके जाना अपनी इरी के ऊपर रखना Hai इसके भी आपने गहांगी अपनी नुएको पीछनों रोब करता है कर आ jij धर कर सकते हैं जो हाथ कि आन हम पारना था ऊधी थे हात डिरे हो वापस ले यह था उस्ट्रासन के बाद हम करेंगे पश्चिमो तानासन में इसमें क्या होता है कि हम सीरे बैठते हैं हमें अपने घुटनों को अपने माथे को अपने घुटनों में लगाना होता है सवास Scout के लोगों का यह नहीं लग पाता है तो यह थाँ विस तरीके से पकड़ भी सकते और इस तरीके से ऑपड़ने की कोशिश भी रहें कि इस आशन के मैं सहीत्य के लिए आपको बता दूँ स्वास भरते वे हाथ को उपर लेके जाना था स्वास छोड़त है लेके आना अधिस तरीके आपको ते रोकने जो यह पोईशन आपको करने में तुभी ते आपको वापर आया तो देखें आपने देखा इस आशन को हम कि बजरासन अपने प dedic मोडना और यह बना यह साथ इसमें बैठ सकते हैं आफने हारव Kiya को इस तरीके से भनाना और यह इस तरीके साही की और जुकना है अपने झुटी को जमीन की और इस तरीके से लेकर गयाना और लगा हुआ ही इसमें आपको बैटना तो आपको रोकते हुए इस श्रासम को करने कोशिश करें कि कि तीरे दुरे वापस आएंगे अपनी जगया पे दिवापाइब को यहां पे अ चैनल और जनल वह बना दूए ओनों पृष्ट्यूं आपकर आपका अपकोर आपके देंनां भी ए नाभी आपके पास इस आपको यहां पर हाथ को रखना थे रेक्षतें को मेंचे लिएकर ज करने के बाद कुछ समय तक रुखना अपनी चैपिसिटी के मुद्राइब करें जितना आप रुख सकते हैं रुखने के बाद ही जुड़ा फोचे ओपर आने का मुद्राइब के अभी आपने देखा कि हम ये खारासन के स्थेटे सेखिए इस पोईशन में बगया था हूँ य पदमासन में हम किस तरीके से देख सकते हैं ताकि आपको कोई समस्या ना हो और आपसे नहीं हो रहा है तो धीर दिले आपसे दो तीन चार दिन के लिए होने भी लग जोगा जब आप इसको इस तरीके से हिलाते रहेंगे इस तरीके से सिर्फित करने अ कहीं है उसके बाद आपको दूसरे पैर को अपना से दूसरे पैर सो धीर दोसरे पैर को उठास नहीं हो इस तरीके से विए हैं यह है पदमासन चाही तरीके से बैध सकते हैं पदमासन में, आप दो मिन, चार मिन, छार मिन, दैटने का भ्यास की की तरीए में बहुत ही लाब जायक है। जितने भी आसलस में बता रहा हूं, आपको मेरे description box में इसके लाव हानी मिल जाएगी। तो आप मेरे description box में इसके बारे में चेक कर सकते हैं। वीडियो को अप्तिविक लंबी ना हूँ इसलिए मैं आपको सकती बताता जा रहा हूँ बाकिया दिश्क्रप्शन दॉप चेक कर सकते हैं मेरा उसमें आपको अधित्तर चीजे सब कुछ लाव आपको मिल जाए इस पर के सापको बैया उसमें अपको पुना यह रही कर सकते हैं और जब आप से नहीं हो रहा है तो आप इतने पर को धीरे दिरे इसको हिलाए एक बाइस पर को जब यह दिरे दिरे लग जाया जमीन को ऐसे से टैच्छ होने लग जाएगा त आप इसको आसामी से करते हागे इसको इठाईए और फिर वापस इसको रख भी इस प्रतीवा उप्रयपल दब्र कर से कीस तरैके से पध्यारै कर वह है जाए प किस ततरीके से टरिकसे 005 अब हम लेक के कुछ आसन देखने वाले हैं लेक करने के लिए आपको कुछ आसन में दिखाने जा रहा हूं सबसे पहले अपनी जगा पे तीजे लेखने आपको इस तरीके से अपनी जगापको लेखना है जब आप इस तरीके से नेटेंगे तो आपको धीर तीरे अपने पैरों को ऊपर की ओ उठाना फूर हातों को लगाते हुए अपने हाव सिस्टिंगे सपोर्ट देना यह इस तरीके से पैर ऊपर की ओड़िचा हुआ सबीर कीच के रखना इस आसन का नाम है सरवांग आसन सरव सरवांग आसन हम किस तरीके से कर सकते एक बार पूना देखेंगे अपनी जगा पर धीर कि इसके लाइना अपनी हाथ को उठाते वे इस तो उपर लेकर आना इतना उपर आप खैच सकते हैं सीदे आप मान की और इसको ठीच के सकते हैं यह है सरवांग वापस निकन अगर आप से नहीं होते आप कमर तोवी कात स्वृवांग जमीन के हो सकता है और आप ऐसमीन के भी हाथ को सपोर्ट पूर्व देखेंगे अपने हातों पूस्टरी की सिखेंगे अगर अगर आपसे नहीं जा रहा है तो आपनी कमर पे इसके सब उट भी यह सकते हैं आपस इसको ले करके आना उट इसी दिनी जिनी इसे लेके आरेंगे अब मैं आपको पताने जा रहा हूं भुजंग रासन के लिए अपने हाथों के लगाना अपने हथेलियों से अपने हाथ को ऊपर की और खिचना स्वास भरते वे हाथ उपर ना भी से ऊपर का हिस्टा उठाते वे अपने हाथ जांगासन की प्रिया में आप इस तरह के से होड़ कर सकते हैं मैं आपको आराम से बता रहा हूं बहुत ज्यादा मोड़ने की कोशिश नहीं करेंगे कि दीरे दीरे वापस आजाएंगे अपने हाथों को आगे से उठाना पैरों को पीछे से उठाना इस तरीके यह नौकासन हे अूर। आपको वापस के हाना देखा आपने नौकासन हम किस तरीके से कर सकते हैं वापस इस चरद पर सीजह आएंगे यह ज़ना नौकासन वापस बैचना वापस सीजह होया आप उस पर अशासन को यह आपको लगवकुष आसन बताएं है जिसे आपको देखना है वनीस्चित रुपबर आसने से करना है अब मैं आपको कुछ प्राणायाम बताने जा रहा हूं जिसे आपको अपनी इस्थान पर आसाने से करें को दिखने दिखते हैं सबसे पहले हैं आपको सीधे बैठना है आप जा तो बजरासन में भी बैठ सकते हैं प्दमाशन्म सकते हैं यह जिस प्रक्रियाब में बैठा हूँ जिसे अल्किपालतिमार के बैठना कहते हैं इसे suchasana कहते हैं आप सुखासन में भी बैच सकते हैं, अपने हाथ आपके सीधे होंगे, आपको अपने हाथ घुटनों पर रखने हैं, सीधे आपकी दिल की हट्दी सीधी होनी चाहिए, उसके बाद आपको स्वास को भरना, स्वास छोड़ना भस्तिका कहलाता है, स्वास को भरिये, स्वास को भरना, स्वास छोड़ना, इस पर आपको करना है, कुछ सेकंड्स आप इसे होल भी कर सकते हैं, रखितक डिल कर सकते हैं, स्वास कर सकते हैं, स्वास कर सकते हैं, भश्टिकार स्वास भर्णा और जट्के से छोड़ना आपके हात qutnao पे रहेंगे अब करेंगे कपाल भाती के लिए अपने अपने हातों qutnao पेट को अंदर की ओर हलके अलगे जटके देने और नाक से स्वास को छोड़ना तो देखेंगे किस तरी के समय से कर सकते हैं यह आपको अंदर सी ओर जटके देना इसे 25 से 30 बार 40 बार 50 बार अपनी कैपिसिटी के इंसान इसको करना है दोगर दो से तीन सेट आप इसको आसानी से कर सकते हैं उबर देखेंगे तो आपको इसको अंदर की ओर जटके से छोने ताकि आसानी से आप इसको कर सकते हैं आपने देखा हम कपाल भाती किस तरिके से कर रहे हैं दिश्टी साम दें आखे बंद नहीं करनी हैं हाथ आपके गुर्पनों पे अपने स्वांस को भर करके आसानी से आपको पेट को अंदर हलके जटकों के साथ इसे फील करना है और नाक से स्वांस को छोड़ना है आपके जटके से निकाल रहे हैं और जो लगाना है पेट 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 अंदर के तरफ जाएगा कि आपके स्वांस प्रक्रिया के लिए आपके अंदरुनीग पक्राट के लिए ये बहुत ही नापदायक प्रणायाम को आप जरूर करें अभी हमने बस निका देखा सुंटाए यहां अंनलों विलुम विलुम का मतर्प किस तरीके से अनलों एक तरब से स्वास लेना। दूसरी तरब से स्वास छोना। अपने हाथ को आप कुछ इस तरब से भी बना सकते हैं। देखें ये हैं पोजिशन में आपको इससे अपना हुठे से ओबाना । यह तोरतना को दावाना विधिल देघूस न Bear बूस्तरी तरह नाक को दावान आँ दूसरे तरह तो ईराँ विले चो मिधी जोना ग्रूसर भी तरह को चोना दूसरी तरफ से इसको चोड़ना तो पिसी ठीक इसीकर इप्ट्रित आपको करना इस तरी के लिए आप इस तरह की आपकी हस्ते को दबाना दूसरी तरफ से सांस लेंगे बसी तराप चाराब आस लिदी ए आस लिदी ए आस लिदी ए इस प्रक्रिया को पांस से दस बार दस से पंद्रा बार पंद्रा से बीस बार आप इसे करने से पूशिस कीजिए धे दे आपके सांस में सुधार आएगा आपके फेश्रों को लंश को मजबूत ही अब हम सीखने जा रहे हैं अब हम सीखने जा रहे हैं प्रहाम्री योग भौरे की तरह गुंजन करने के लिए आपको इस तरीके से अपने हाथ को इस तरीके से बनाना अपने तीनों पूंजियों से आखों को बंद करना अपने एक से अपने इस तरीके से इसको बंद करना अपने मूठों से अपने काद को बंद करेंगे दिए स्वास भरना और करके गुंजन करना भौरे की आवाज में ते तक प्रक्रिया को लगभग तीन से चार बार चार पांच बार आप करते जाएंगे आखें नहीं खुलेंगी फ्वास भर यह करें कर दो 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 इस आशन को करने के बाद अपने हातों को अपने घुत्नों पर लाएंगे, आखे नहीं खुलेंगे, गहरी सांस लेनी और धीरे धीरे छोड़ना ज्यान रहे हमें आखे नहीं खुलनी हैं, स्वास भरेंगे, ओम का उच्चारन काना स्वास भरिये पुना स्वास भर्ना इस पुना को आप चार से पाँच बार करेंगे 5 बार चीऊद लोल की लिगए आपने हाथ को सेद हो आपर do लिगे इसके बाद अपको अपने हथिल्यों मैं आपस ने काफी लगणा हैं जैसे आपके अपनी हथिल्या गरम हो जाएं आपको अपने चहरे पर इसे आपने चरह को ज baru जबअ करम करने के बाद आख अपने चामर मलजेंगे और अपने आखों पर सिखाई करेंगे इसदर आख पुला पुला मलेंगे अपने अपने आखों को सेखी कि अपनी तर्जमी जो अम इस मनली को तर्जमी के लिए उठाता है जब हम बच्चे को बोलते विट तर्जमी निव्र में पसकर के ओफ कि आखे उपर जो एक डोगे चार पॉत को पिछ हैट नाख पर कान को पीछे एक दो तीन चार पांट पुना हाथ को गरम करके पूरे शहरे पर मलेंगे अपने हाथ घुटनों पर रखेंगे और धीर धीरे अपनी आखों को खोलने का प्याब करेंगे यह था प्रणायाम जो आपको मैंने बता है प्रणायाम आपने किस तरी के से देखा यह आपको करना है जो भी डाउस है या इसके डिस्क्रिक्शन दॉक्स में मैं आपको लाव वैस के हान डाल दूगा आप वहां से देख सकते हो अंतर राष्टे योग दीवस पर लगबर प्रण इतने आपको आसान शार कर सकते हो तरह करने जा रहे हैं सुरी नमस्कार सुर्य नमस्कार के लिए आपको सबसे पहले समस्तिती में खड़े होना, आपने एरी पंजय मिलाने, अपने हाथ को इस तरीके से करना, आपके इस हाथ की पोजिशन देगी ये जमीर के समानंतर लखने, इस तरीके, आपको सास भरते हुए अपने हाथ को ऊपर लेकर के जाना पैर जमीर के लगाना tatsa, कान से छिपा के पीछे जितना जुक सकते हैं स्वास भरते वे अपने कमर से उपर का हिस्सा, आपके जो नाभी है उससे उपर का हिस्सा उपर की और उठाना पूछा है, स्वास परवत आशन्द, अपने पैरों के बीच को आश्मान को देखने का प्रयाफ करेंगी, जो पैर पीछे गया था हाथों के बीच में नौ, आपको इसे करना है, एक, दो, ती, चार, पास, छे, साथ, आठ, नौ, दस, एक बज़ पुना देख लेंगे आप, स्वास भरते वे हाथ उपर लेके जाना, स्वास छोड़ते वे हाथ नीचे लाना, दो, ती, चार में छाती हुतना वस्तर, छे, तर, आठ, नौ, दस, यह देखा आपने, हम यह सुर्य नमस्कर किया, अब इसको आपको आशन के साथ करना है, जने हो दो आपकोंज